इंडिया टुडे कॉंक्रेव में विपक्ष के नेताल आलकषन आडवाणी ने कल के भारत पर बात करते हुए कॉंग्रेस और लिफ्ट दोनों पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस नाजुक और एहम मस्लों पर भी विपक्षी पार्टियों से बात करने में परहेज करती है आडवाणी ने इसे कॉंग्रेस के घमंड से जोड कर देखा कॉंग्रेस पार्टी सफ़र्स पार्टी सफ़र्स पार्टी में थी एक डाइनस्टी है जो ही राज कर सकती है और कोई नहीं कर सकता आढवानी ने कहा कि इरान और भारत अमेरिका पर्मानु समझोते जैसे दोनों मुद्धो पर बीजे पी ने सरकार का साथ दिया जब कि सरकार की सयोगी लिफ्ट पार्टी उने अढंगा डाला आडवानी ने कहा कि सरकार ने इतने अहम मुद्धों पर बीजेपी से ठीक से बात तक नहीं की आडवानी ने बात-बात में विकासदर के सवाल पर भी सरकार को सुना डाला When our foreign minister had spoken about reaching an 8% growth, he was coughed at in Lok Sabha itself. And I think that this kind of comment made by the leader of the opposition at that time, not only it was a comment on the NDA scoffing at the NDA but it was belittling the capacity of the people and therefore it was unfortunate we achieved 8% and today if the prime minister the finance minister talks about achieving a 10% growth I think that ambition should be fulfilled I will be in the opposition will be fully support this kind of objective आडवानी ने माना कि आने वाला समय गड़बंदन राजनीती का है इसलिए राजनीती में चुवाचूत को छोड़ कर तमाम राजनीती गलों को देश के भले के लिए आपस में बाच्चीत का दायरा बढ़ाना चाहिए दीपक चोरसिया दिल्ली आश्टक